नमस्कार, mubh media में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम अभिषेक तिवारी है। ओवैसी ने एक बार फिर बिहार की राजनीति को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। दरअसल asaduddin owaisi ने एक बड़ा खुलासा करते हुए यह कहा है कि अगर लालू प्रसाद यादव या फिर tejashwi yadav अगर मेरी बात मान लिए होते तो आज बिहार का मुख्यमंत्री तेजस्वी बने होते। आखिरकार इस पूरे बयान के पीछे का राज क्या है, क्यों ऐसा कहते हैं, जबकि ओवैसी के ऊपर यह भी इल्ज़ाम, इल्ज़ाम लगते रहते हैं कि ओवैसी महज वोट कटवा हैं, बीजेपी की बी टीम की तरह काम करते हैं, इसलिए महागठबंधन उन्हें कभी स्वीकार नहीं किया है, चाहे वो किसी भी राज्य का महागठबंधन ही क्यों ना हो। आइए इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी राजमोहन हैं और राजमोहन खास तौर पर aimim के आ, पार्टी के तमाम एक्टिविटीज़ पर भी नज़र रखते हैं, उनकी पॉलिटिकल जितने भी कार्यशैली होती हैं, रणनीति होती है, उस पर ध्यान देते रहते हैं। राजमोहन, क्या लगता है क्यों आखिर ओवैसी ने इस प्रकार का बयान दिया है?
देखिए, 2020 विधानसभा का चुनाव जब नज़दीक आ रहा था, उस दौरान एक चीज़ बिहार में लगातार देखने को मिल रही थी, और वो ये कि aimim के जो प्रदेश अध्यक्ष थे या अन्य जो वरिष्ठ नेता थे, चाहे वो aimim के चीफ asaduddin owaisi हो, वो लगातार राजद के नेताओं से मुलाकात करना चाहते थे। ओवैसी की मुलाकात नहीं हो पाई, लेकिन कहा जाता है कि प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान की मुलाकात राजद के नेताओं के साथ जरूर हुई। और ये भी कहा जाता है कि जगदानंद सिंह, जो कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके साथ भी उनकी मुलाकात हुई और मुलाकात गठबंधन को लेकर ही हुई थी। अख्तरुल ईमान aimim के चीफ asaduddin owaisi के कहने पर राजद के साथ गठबंधन कर महागठबंधन में शामिल होना चाहते थे चुनाव से पहले, लेकिन राजद ने उनके साथ गठबंधन करना मुनासिब नहीं समझा। और इसी पर ओवैसी बयान ये दे रहे हैं कि अगर aimim के साथ 2020 के विधानसभा चुनाव में गठबंधन कर लेता राजद, महागठबंधन में aimim को लेकर आता, तो tejashwi yadav मुख्यमंत्री होते। लेकिन अब बड़ा सवाल यह है कि राजद ने आखिर गठबंधन क्यों नहीं किया, राजद ने aimim को अपने साथ क्यों नहीं लाया। देखिए, इसके ना कई कारण हैं। सबसे पहले जब हम aimim का नाम सुनते हैं, उसके सिंबल को देखते हैं, ओवैसी का चेहरा देखते हैं, उनके भाई का चेहरा देखते हैं, उनके भाषणों को देखते हैं, उनके नेताओं की शैली को देखते हैं, तो कई चीज़ें सामने आ जाती हैं। एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा सामने आती है वो है कि जिस तरह से बीजेपी प्रचार करती है अपनी, जिस प्रकार से वो चुनावी प्रचार में भाषण देती है और एक खास समुदाय हिंदुओं को लेकर पक्षपाती बयान वो देती है, हिंदू समुदाय को लेकर, भले ही ग्राउंड लेवल पर वो काम करे ना करे, लेकिन प्रचारों में हिंदू पक्ष का इस्तेमाल वो ज़्यादा करती है। उसी प्रकार से aimim भी मुसलमानों का पक्ष लेकर बात करती है, यानी कि सेक्युलर aimim भी नहीं है, बीजेपी भी नहीं है। अगर बात करें राजद की और महागठबंधन के तमाम दलों की, तो वो कहते हैं कि वो सेकुलर हैं, चाहे वो कांग्रेस हो, उनकी विचारधारा एक है। इस वजह से सबसे बड़ा जो ये कारण रहा वो यही रहा कि विचारधाराएं बदली हैं। aimim जो विचारधारा पे चलती है उस पर राजद नहीं चलती है, और उसके साथ गठबंधन करने का मतलब होता कि आपने किसी एक विचारधारा के साथ समझौता कर लिया जो विचारधारा बीजेपी का है, भले वो हिंदू पक्ष में हो, लेकिन aimim भी मुस्लिम पक्ष में बात करती है। ये पहला कारण रहा। लेकिन उसके बाद और भी कारण है। अब हाल में एक बयान काफ़ी ज़्यादा बिहार में चर्चा में आया है। शीतकालीन सत्र जो चल रहा था 29 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक, तो 3 दिसंबर को जो आखिरी दिन था शीतकालीन सत्र का, उस दौरान अख्तरुल ईमान जो कि aimim के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने बयान दे दिया कि वो राष्ट्रगीत नहीं गाएंगे। उन्होंने कहा कि राष्ट्रगान से हमें कोई मतलब नहीं है, राष्ट्रगान के लिए हम हमेशा सम्मान में करें, लेकिन राष्ट्रगीत हम कभी भी नहीं गाएंगे। और ये सबसे बड़ा कारण है, ये सबसे बड़ा कारण है aimim के साथ राजद का गठबंधन नहीं करने का। क्योंकि देखिए क्या होता, अगर गठबंधन कर लेता राजद aimim के साथ तो बीजेपी के पास मौका होता। बीजेपी ये दिखाता कि देखिए राष्ट्र विरोधी जो बातें करते हैं, जो राष्ट्र के विरोध में है, जो राष्ट्रगान का सम्मान नहीं करते, जो राष्ट्रगीत का सम्मान नहीं करते, जो राष्ट्रगीत नहीं गाते हैं और राष्ट्रगान के सम्मान में नहीं खड़े होते हैं, उनके साथ राजद ने गठबंधन कर लिया।
मतलब कहने का यह है कि अगर राजद गठबंधन कर लेता तो हो सकता है जितनी सीटें उसे अभी इस वक्त मिली है इससे कम हो जाती, नहीं मिल पाती।
देखिए देखिए होता या नहीं होता ये बात की बात है, लेकिन अगर नॉर्मल तौर पे देखें तो जो राजद का कोर वोटर है वो कहीं ना कहीं, अगर हम बिहार या देश के अन्य हिस्सों की भी बात कर लें तो हम हमेशा एक चीज़ देखते हैं कि जो वोटिंग करने वाला है, खासकर बिहार में, राष्ट्रवाद हावी रहता है। राष्ट्र का जब नाम आता है तो फिर इंसान विकास भूल जाता है, वो एक ही बात पर वोटिंग करना शुरू कर देता है। 2019 उसका लोकसभा का चुनाव उदाहरण भी रहा है, जिस प्रकार से जिस अटैक हुआ फरवरी में और उसके बाद पलामू जो हुआ था वहाँ पर, आ, उसके बाद जिस प्रकार से माहौल बना और बीजेपी को एक तरफा वोटिंग हुई, जीत गई। अगर राज्य साथ A M I A I am I am के साथ गठबंधन करता तो निश्चित तौर पर बीजेपी के पास ये मौका होता कि वो बहलाती जो बिहार की जनता है उसको, वो दिखाती कि देखिए राष्ट्र विरोधी बातें करने वाले लोगों के साथ भले aimim वैसी बातें ना करती हो, भले ग्राउंड पर वो ऐसी आ, हरकतें ना करती हो, लेकिन उनके जो भाषण शैली है वो कहीं ना कहीं जनता को एक दूसरे विचारधारा की तरफ लेके चले जाते हैं। लोग उनके झलक जब देखते हैं aimim के नेताओं के, तो वो इसी प्रकार की बातें सोचते हैं कि ये लोग राष्ट्रगान का सम्मान नहीं करते, राष्ट्रगीत का सम्मान नहीं करते, तो इनके साथ गठबंधन करने का मतलब है कि राजद भी उसी विचारधारा की है। तो ये फायदा से ज़्यादा नुकसान पहुंचा देता।
तब फिर 2020 के बाद ये होने वाले अभी फ़िलहाल में जो उपचुनाव हुए, इसमें लगातार आरजेडी के तरफ से यह बयान आ रहा था कि Tejashwi Yadav सरकार बनाने जा रहे हैं, दोनों सीटें जीतने वाले।
हम्म।
तो इसमें aimim के ओवैसी के पार्टी के जितने भी विधायक हैं पांच, वो भी सम्मिलित थे, तभी विधायकों का दल बढ़ता और सरकार बनती तेजस्वी की।
हम्म। हम्म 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 सरकार बन हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
अब विचारधारा कहाँ चली गई?
ये ये देखिए, ये होता है राजनीतिक स्टंट। चुनाव में कुछ और आप बातें करेंगे, है ना, क्योंकि आपको वोट लेना है। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं, उस समय आपको वोट लेना है, आपको पूरे बिहार में जीतना है, तो अलग-अलग अपना लड़कर एक समीकरण हर कोई बनाता है कि हमारा नुकसान ना हो, फ़ायदा अगर किसी से नहीं मिल रहा है तो नुकसान भी नहीं होना चाहिए, है ना। तो वहाँ पर फ़ायदा और नुकसान की बात थी, क्योंकि पूरे बिहार में चुनाव था। अभी का जो चुनाव था वो दो सीटों पर चुनाव था, जहां पर राजद उतरी हुई थी, कांग्रेस भी उतरी हुई थी। जीतते तो सरकार बनाने की ये बात करते और उसमें aimim के पांच विधायक होने ही थे, उनके बिना सरकार बन ही नहीं सकती थी।
बन ही नहीं पाती।
तो यहाँ पर बात स्वार्थ का अब आता है, राजनीतिक हित का आता है कि जब समय मिले, जब मौका मिले तो विपक्ष, ये उस समय क्या बयान देते जब दो सीटें जीत जाते और सरकार बनाने जाते तो कहते क्या कि विपक्ष मिलकर हम लोग एनडीए को हराना चाहते हैं, एनडीए का जो अभी जिस प्रकार का रवैया रहा है, पुलिस राज बिहार में आ गया, इसके खिलाफ हम लोग एकजुट हुए हैं और इसलिए हम लोगों ने गठबंधन किया है, सरकार बनाया है, ये बयान देते। लेकिन देखिए चुनाव का माहौल कुछ अलग था, अभी का माहौल कुछ अलग है, राजनीतिक हित अभी ज़्यादा फायदेमंद था, इसलिए इस प्रकार की बातें उस समय उपचुनाव के दौरान तेजस्वी ने कही थी।
ये लगातार जो बयानबाजियां अभी चल रही है, क्या इससे आरजेडी को फायदा होने वाला है या ओवैसी को फायदा होने वाला है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव भी है और सस बिना शर्त समर्थन देने का ऐलान तेजस्वी ने भी किया है।
देखिए राजद अगर उतरती भी है उत्तर प्रदेश के चुनाव में तो कुछ उससे खासा असर खासा असर नहीं,
नहीं, सपा को नहीं, सपा को राजद ने समर्थन दे दिया है, tejashwi yadav का बयान भी है।
बिना शर्त समर्थन दिया है, यानी वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, चुनाव नहीं लड़ेंगे, है ना।
हाँ, बिना शर्त किसी भी, हाँ, कि, नहीं लड़ रहे और सीट भी नहीं, हाँ हाँ,
हो सकता है कि एक आध दो सीटों पर प्रचार कर, करते दिखाई दे सकते हैं, चुनाव नहीं लड़ेंगे। और ओवैसी ने जो बयान दिया है वो इस आ, तरीके से दिया है कि लोग उन्हें वोट कटवा कहते हैं कि बीजेपी के बी टीम है और जहां भी जाते हैं बीजेपी को जिताने के लिए मुस्लिमों का वोट काटने के लिए चले जाते हैं। इसी को काउंटर करने के लिए ओवैसी ने यह बयान दिया कि देखिए हमने बीस सीटों पर चुनाव लड़ा बिहार में, पांच सीटें हम जीते, अगर हम सीटें नहीं जीतते और राजद को हराने का काम करते तब मान सकते थे कि हम वोट कटवा हैं, लेकिन हम तो जीते, कांग्रेस से बढ़िया स्ट्राइक रेट रहा है aimim का। तो इसलिए उन्होंने अपने राजनीति को सही बताने के लिए ये बयान दिया है। मुझे नहीं लगता कि aimim और राजद अगर साथ भी होते तो बिहार में मुख्यमंत्री के तौर पर तेजस्वी आपको दिखाई देते, नहीं लगता।
ऐसा नहीं लगता है। चलिए, इस पर पटना की जनता क्या सोचती है वो भी हम पब्लिक ओपिनियन आप तक दिखाएंगे और बताएंगे कि आखिरकार कितनी, कितना भविष्य सहज नजर आता है aimim और राजद के गठबंधन के साथ। फिलहाल आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.